हिंदुस्तान जिन्दाबाद न जुकने देंगे इसको हम रहेगा जब तक दम में दम न जुकने देंगे इसको हम तिरंगा लहराएंगे हम न जुकने देंगे इसको हम न जुकने देंगे इसको हम तिरंगा लहराएंगे हम तिरंगा लहराएंगे हम तिरंगा लहराएंगे हम हिंदुस्तान जिन्दाबाद हिंदुस्तान जिन्दाबाद आजादी का अमरत महुत सब मिलकर हमें मनाना है नफरत और आतंक को अब भारत से दूर भगाना है आजादी का अमरत महुत सब मिलकर हमें मनाना है नफरत और आतंक को अब भारत से दूर भगाना है भारत से दूर भगाना है ये खाते हैं हम आज कसम रहेगा जब तक दम में दम तिरंगा लेहराएंगे हम हिंदुतान जिर्दाबार हिंदुतान जिर्दाबार मेरे भारत की जानिब जो दुश्मन आख उठाएगा हमसे अगर तक राएगा तो मिट्टी में मिल जाएगा मेरे भारत की जानिब जो दुश्मन आख उठाएगा हमसे अगर तक राएगा तो मिट्टी में मिल जाएगा कोई भी आँख नहोगी नम रहेगा जब तक दम में दम तिरंगा लहराएंगे हम तिरंगा लहराएंगे हम हिंदुतान जिन्दाबाद हिंदुतान जिन्दाबाद जिन्वीलों ने जां देकर आजादी हमें दिलाई है उनकी एक गुर्बानी हमको आज बहुत यादाई है जिन्वीलों ने जां देकर आजादी हमें दिलाई है उनकी एक गुर्बानी हमको आज बहुत यादाई है ये जज़बा अब ना होगा कम रहेगा जब तक दम में दम तिरंगा लहराएंगे हम तिरंगा लहराएंगे हम हिंदुसार जिन्दाबाद तुमको ये कश्मीर न देंगे ये जादीर हमारी है इसको हमसे तुम ले लोगे या आवकाद तुम्हारी है तुमको हम कश्मीर न देंगे ये जादीर हमारी है इसको हमसे तुम ले लोगे क्या आवकाद तुम्हारी है क्या आवकाद तुम्हारी है सुनो ये जान भी देंगे हम रहेगा जब तक दम में दम सुनो ये जान भी देंगे हम रहेगा जब तक दम में दम तिरंगा लहराएंगे हम तिरंगा लहराएंगे हम हिंदुता जिन्दाबाद तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है सारे भारत वासियों का मान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी शानत रंगा है मेरी शानत रंगा है अपने सर को कटा के फिर भी मा के सर को न जुकने दिया सीने पर गोली भी खाई पर ना कदम को रुखने दिया अपने सर को खटा के तिर भी मा के सर गोना जुकने दिया सीने पर गोली भी खाई पर ना कदम को रुखने दिया जिन्दा जमी में गाड दिया जिसने लिया बंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी जानती रंगा है आबरू भारत मा की नीलाम कभी ना हूने दिया जहां जरूरत पड़ी वहां पर लहू था अपना बहा दिया खून की नदिया बहाती जैसे बहर ही गंगा है मेरी जानती रंगा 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 है बम गोली कितने बरसाओ कभी नहीं ये डरते है बर्फ की चादर में ये रहते फिर भी नहीं ये जमते है गोली बम कितने बरसाओ कभी नहीं ये डरते है बर्फ की चादर में ये रहकर कभी नहीं ये जमते है गगन दीप भी बारतमा के रंग में रंगा है मेरी जानती रंगा है ये मेरा वतन लगता है सारी दुनिया में न्यारा भारत की मिट्टी में है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा सरहद पर डटे हुए है अब देश के वीर सिपाही अनेको बार जिन्होंने दुश्मन को धूल चटाई छुप करके किया जो हमला घर में घुस कर भी मारा भारत की मिट्टी में है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा कोई दुश्मन कर नहीं सकता डट करके सामना हमारा बरि कूट कूट कर हम में देश भक्ति की धारा एक जोश नया जगता है सुन कर जेहिंद का नारा भारत की मिट्टी में है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा यहां हुए है वीर शिवाजी और भगत सिंग जन में यहां खूब लड़ी मरदानी जासी के रण में जिसने मरते मरते भी कई अंग्रेजों को मारा भारत की मिट्टी में है स्वाभी मान हमारा भारत की मिट्टी में है स्वाभी मान हमारा है स्वाभी मान हमारा ऐ मेरी वतन के लोगों यह जो हिंदोस्तान हमारा ऐ मेरे वतन के लोगों ये जो हिंदुस्तान हमारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लहजाए तिरंगा जंडा सदाओं चारहे हमारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा करू याद जरा लोगों उनवेरों के कुरबाने आजाद हिंद हम चहे अपने मन में थी ठाने करू याद जरा लोगों उनवेरों के कुरबाने आजाद हिंद हम चहे अपने मन में थी ठाने हस करके जूले फासी दिया इंकलाम का नारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा अब सैनिक वीर हमारे कर सरहद की रखवाले ये नूची आख दुश्मन की जो बुरे नजर है डाले मुड़ कर के कभी ना देखे वो भूल से भी दो बारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा अपनी प्राणों से प्यारा है अपनी बुलंदे राणे कभी नहीं बैठना ठक कर अब बढ़ने लगा है भारत मेरा दूज विकासे के पथ पर है अपने बुलंदे रादे कभी नहीं बैठना ठक कर अब बढ़ने लगा है भारत मेरा दूज विकासे के पथ पर बने विश्व गुरो एक दिन ऐसा संकल्प हमारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा मजहब की नाम परेस को ना कोई बाट पाएंगे कोशिश करने वाले भी आखिर मुह के खाएंगे हम सभी की नाम परेस को ना कोई बाट पाएंगे कोशिश करने वाले भी आखिर मुह के खाएंगे हम सब को रखना कायम हम सब को रखना कायम आपस में भाई चारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा ऐ नेरी वतन के लोगों ये जो हिंदुस्तान हमारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा लगता है हम सभी को अपनी प्राणों से प्यारा जे हिल जे भायत जे मात्रभूनी जे जवान जे किसान जे जे बिग्या ये जननी जन्म भूमी हमारी लगती है प्राणों से प्यारी ये भारत माता सो जन्मों तक तुम पर जाओं बलिहारी इस देश की शान तिरंगा है जो गर्व से हम लगराते हैं देश की सेना सरहद पे तो चैन से हम सो जाते हैं इस देश की शान तिरंगा है जो गर्व से हम लगराते हैं देश की सेना सरहद पे तो चैन से हम सो जाते हैं जब मैटल आए ओलम्पिक में बढ़ती शान हमारी हे भारत माता सो जनमों तक तुम पर जाओं बलिहारी भारत माता सो जनमों तक तुम पर जाओं बलिहारी यहां भगत सिंग से वीर हुए जिसने हस कर दी कुरबानी और विरांग न ऐसी हुई जैसे जासी कीरानी यहां भगत सिंग से वीर हुए जिसने हस कर दी कुरबानी और विरांग न ऐसी हुई जैसे जासी कीरानी प्राणों से ज्यादा जिने तेरी आनवान लगती प्यारी हे भारत माता सो जनमों तक तुम पर जाओं बलिहारी और किसान देश का जब खेतों में मेहनत करता है अनदाता कहलाता क्योंकी पेट सभी का भरता है और किसान देश का जब खेतों में मेहनत करता है और तकनीक में भी पीछे नहीं हम तो सब पर भारी अम तो सब पर भारी हे भारत माता सो जनमों तक तुम पर जाऊं बलिहारी भारत की प्रभुता संपदा का सब ने लोहा मान लिया भारत की प्रभुता संपदा का सब ने लोहा मान लिया विश्व गुरु फिर से बन जाए मानती दुनिया सारी हे धर्ती के भगवान हे माटी पुत्र की सार तेरे हे इतने अहसार मैं कैसे करू बखार अन दाता अन दाता अन दाता की सार कर्म है तेरी पूजा धर्म तेरा इमान दुनिया के भूख मिताने तू करता महनत जी जान अन दाता अन दाता अन दाता की सार एंडी दाथा, एंडी दाथा, एंडी दाथा की सांद धारा फ्यार की बहती है तिरी निर्मल सीने से, पसले भी प्यास बुझाती है तिरी तन की पसीने से उसे ही शक्ती पाता है सेना का हर जवार, तब धरती अंबर गाता है जै जवान जै खिसांद घारत देश महान देर रात। अनदाथा आथा, ऑनदाथा की सांद दिशी और खिश परंपरा भारत की है परचा ये विश्व गुरू फिर कहलाए भारत मा का यर्मा मिश्चल जीवन जीतर किसान करता सब का समाल तिरंगे की तरह किसान भी मेरे देशी की है शाँ पर चला खड़ हर खड़ का हर समस्या का समलाई अन दाता अन दाता की समाँ ये धरती के भगवान ये माती पुत्र किसान तिर है इतने एहसान मैं कैसे करूँ बखान कर्म तेरी पूजा धर्म तेरा इमाँ दुनिया के भूख मिटाने को करता महनत जी जाओं अन दाता अन दाता की समाँ अन दाता की समाँ बंदे मा धरम बंदे मातरम सुचना सुफना मल यज शीतना शास्या शामला मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम शुब्रा जोस्नाम पले कित यामिनी फुल्लको समिता द्रुमदल शौबिनी सुभाशनी सुमधुर भाशनी सुख़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ हम वीर सावर कर का जीवन पर्च बताते हैं, गौरों गाथां गाते हैं अंग्रेजों से लड़कर आजादी दिलवाते हैं, हम कथां सुनाते हैं हम वीर सावर कर का जीवन पर चे बताते हैं, गौरों गाथा गाते हैं, अंगरे जो से लड़कर आजाती दिल बाते हैं, हम कथा सुनाते हैं प्रिय देश वासियों, आज हम आपको आजादी के महानायत वीर सावर करके जीवन का इतिहास बताएंगे जिनको एक महान स्वय तंतता सेनानी, राजनेतिग्य वकील, समाज सुधारक और हिंदू वादी के रूप में जाना जाता है ये ना केवल आजादी के लिए लड़े, अपितु किताब लिखकर भी भारत वासियों को आजादी के लिए प्रेरित किया तो आईए जानते हैं वीर सावरकर जी के जीवन का परिचै सन अठारा सो तिरा सिठा इस मई का दिन, नासिक जिला और गाओं भागपुर इनका हुआ जनम पिता दा मोदर पंत सावर कर राधा बाई माता, इन्हे विनायक दा मोदर सावर कर नाम दिया जाता नो साल की आयू में ही माता चल वसी हैं, सूला साल का होते ही नहीं रहें पिता जी हैं उनके ही बड़े भाई थे जो गड़ेस और नारायन, उनके घर ही होने लगा है इनका पालन पोशन सिच्छा भी भाई उनकी पूरी करवाते हैं, पावन गाथा गाते हैं अंगरे जो से लड़कर आजाती दिलवाते हैं, हम कथा सुनाते हैं प्रिये देश वासियों, जब उनकी आयू नौ साल की थी, तो हैजे के कारण माता का देहान्त हो गया उसके साथ साल बाद ही, तपेदिक नामक विमारी से पिता जी भी चल बसे इनके दो बड़े भाई थे, नारायन योम गनेश बाबा, बड़े भाई गनेश बाबा राओ ने इनकी सिच्छा का खर्च उठाया इनकी एक पहन भी थी, जिनका नाम मैना बाई था, ये अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते थे जिसके कारण इन्हें वीर सावरकर कहा जाता था, वीर सावरकर जब छोटे थे तो मित्र मेला नामक एक युवा समूह का आयोजन किया जो लाला लाजपत राय, बाल गंगा धर तिलक और विपिंद्र चंद्र बोस जैसे कटर पंथी राजनीतिक नेताओं से प्रेरित थे और समूह को क्रांत कारी गत विधियों में शामिल करते थे ये अपने बड़े भाई बाबा गडेश राओ से बड़े ही प्रभावित थे इन्होंने पुड़े के फर्क्यूशन कालेश से असनातक की डिगरी प्राप्त की फिर इंगिलेंड से छात्र व्रित्ति का है प्रस्ताओं आया स्यामजी कृष्णा वर्मा ने है सारा खर्च उठाया फिर तो वीर सावर कर सिग्र ही पहुँच गए लंदन ग्रेजिनला कालेश में लिया है जाकर एडमीशन दिन में पढ़ते रात को इंडिया हाउस में रहते आजादी के लिए है लड़ना भारतियों को कहते फ्री इंडिया सोसाइट का भी गठन कर लिया है लडने के लिए अने को यूवाओं को त्यार किया है अंग्रेजों के जुल्म बड़े ही बढ़ते जाते हैं पावन गाथा गाते हैं अंग्रेजों से लड़कर आजादी दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रिय देश वासियों अपने लंदन प्रवास के दोरान इन्होंने अनेको भारतिय युवाओं को आजादी के लिए लडने की खातिर प्रेरित किया वहाँ इन्होंने इंडिया हाउस में शरंड ली जो उत्तरी लंदन में एक छात्र निवास था वीर सावरकर को लिखने का भी खोब शोग था इन्होंने दा हिस्ट्री आफ दा बार आफ इंडियन इंडिपेंडेंस नामक एक किताब लिखी जिसने कई भारतियों को आजादी के लिए अंग्रेजों के खिलाब लड़ने के लिए प्रेरित किया ये किताब कुछ ही दिनों में इतनी लोक प्रिय हो गई कि अंग्रेजों ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया लंदन में एक भारतिय थे तब लाला हर दया इंडिया हाँ उसकी करते थे वो ही देखबा मदन लाल धिंगरा भी होते थे क्रांतिकारी जिन्होंने विलियम हटकर जनवाय अली को गोली मारी जिसका जिक्र लंदन टाइम्स अखबार में हुआ है लंदन टाइम्स पर ही इन्होंने फिर एक लेख लिखा है जिसमें विलियम की हत्या को सही ठहराया है अंग्रेजी सरकार को जिस पर क्रोध बड़ा आया है गिरफतार करने का इनको हुक्म सुनाते हैं पावन का था गाते हैं अंग्रेजों से लड़कर आजाती दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रिय देश वासियों लंदन टाइम्स पर लेख लिखने के जुर्म में अंग्रेजी सरकार ने इन्हें गिरफतार कर लिया और आठ जुलाई 1910 को जब इन्हें MS मोरिया नामक जहाज से भारत लाया गया तो सिविर होल के रास्ते से भाग निकले क्योंकि मदन लाल धिंगरा भी क्रांतिकारी थे तो वो सावरकर के मित्र भी थे और अनुयाई भी किन्तु जब मदन लाल धिंगरा ने विलियम हट करजन वायली की हत्या कर दी तो उनको मौत की सजा सुना दी विर्साबरकर जी ने मदनलाल धिंगरा को एक महान देश भक्त और क्रांतिकारी बता कर विद्रोह को और उग्र कर दिया अंग्रे जी सरकार पिसाधा इन्होंने जो है निशाना इनको भी सरकार ने अपना तो है दुस्मन माना मदानलाल धिंगरा को तो है मौत की सजा हुई लेकिन मदलाल धिंगरा को ये कहते है सही विलियम की हत्या में शामिल विर्साबर कर है इलजाम लगा के मुकदमा कर दिया इन पे दायर है और पिस्टोल बना के बेचने का इलजाम लगाया जूठा मुकदमा विरसाबर कर जीपर है चलवाया और आजीवन कारावास की सजा सुनाते हैं पावन गाथा गाते हैं अंगरे जो से लड़कर आजाती दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं ऐसे थे विरसाबर कर लड़े अंगरे जो से डटकर प्रिय देश बाजियों वीर साबरकर को नासिक की एक सेलूलर जेल में बंद कर दिया गया वहाँ पर भी ये अपने साथी कैदियों को अंग्रेजी सरकार के खिलाब विद्रोह के लिए उकसाते रहे नासिक जिले के कलेक्टर से एक बार इनकी इतनी बहस हुई की जेल में रहते हुए भी इन्होंने उसकी हत्या करवा दी नासिक शडेयंत कांड में इनहें साथ अप्रेल उनीस सो ग्यारा को सजाए काला पानी दे दिया गया सबसे कठिन मानी जाती काला पानी सजा जहां कैदियों को करना पड़ता है परिस्रम बड़ा छीला जाता जहां नारियल और निकलना तेल और कैदियों को ही बनाते हैं कोलू के बैल और भर पेट भोजन उनको ना दिया जाता था सजाए काला पानी से हर कोई भै खाता जुल्म बड़ा ही करे कैदियों पे अंगरेजी सिपाही नंगी पीठ पे लेके बैत वो करते खूब पिटाई जाने कितने ही कैदि जेल में मर ही जाते हैं पावन गाथा गाते हैं अंगरेजों से लड़कर आजाती दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं ऐसे तिवीर सावर कर लड़ेजों से डटकर प्रिये देश वासियों सजाए काला पानी को सजाए मौत से भी बत्तर माना जाता था वहां के कैदियों को ना तो भर पेट भोजन दिया जाता था उपर से बारा चौदा घंटों की अतियंत ही कड़ी महनत करवाई जाती थी और बेत लेकर नंगी पीठ पर मारा जाता था किन्तु वीर साबर करने कभी उफ तक नहीं किया इनको तो सजा देने वाले ही ठक जाते थे मार पड़े चाह कितनी भी पर ना कहराते थे क्रांतिकारी थे ऐसे और कटर हिंदु वादी इनके विचारों से सहमत कभी नहीं हुए है गाधी विर साबर कर अपनी नीतियों पर ही चलते थे इनके यही विचार कई नेताओं को खलते थे हिंदु महासभा में भी यह शामिल हो गए है कटर पन्थी हिंदु इनके कायल हो गए है वीर तभी कहते कभी भी ना घपराते हैं पावन गाथा गाते हैं अंगरे जो से लड़कर आजाती दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रिये देश वासियों जेल में रहते हुए उनकी राष्ट्रिय स्वतंत्रता की भावना कम नहीं हुई उन्होंने वहां अपने साथी कैदियों को पढ़ाना लिखाना सुरू कर दिया यवम जेल में ही एक बुनियादी पुस्तकाले सुरू करने के लिए सरकार से अनुमती भी ली यही उन्होंने एक वैचारिक पुस्तिका लिखी जिसे हिंदित्त के नाम से जाना जाता था हिंदू कौन है और इसे सावरकर के समर्थकों ने प्रकासित किया पंपलेट में उन्होंने हिंदू को भारत वर्स का देश भक्त और गौर वानवित निवासी बताया इससे कई हिंदू प्रभावित हुए विरसावर कर सेनानी और देश भक्त तो थे हिंदू वादी थे हैं इनकों हिंदू समर्थक थे बौध धर्म और सिख धर्म को मानते अपने समान और अखंड भारत का करना चाहते थे निर्मा छे जन्वरी सन उन्नीसो चोविस का वो दिन था सजा काट कर विरसावर कर जेल से हुए दिहा रतनागिर हिंदू सभा का फिर निर्मार किया योगदान अपने भारत के लिए है खूब दिया हिंदू महा सभाक्य अध्यक्ष फिर बन जाते है पावन गाथा गाते है अंगरे जो से लड़कर आजादी दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रिय देश वासियों सन 1937 में वीर साभरकर को हिंदू महा सभा का अध्यच्छ बनाया गया इस समय महम्मद अली जिन्ना ने कांगरे शासन को हिंदू राज घोसित कर दिया इससे हिंदू और मुसल्मान के बीच पहले से ही बढ़ रहा तनाओ और भी बत्तर हो गया वीर साभरकर चाहे कटर हिंदू वादी नेता थे किन्तु वो कभी भी भारत का विभाजन नहीं चाहते थे महम्मद अली जिन्ना पंडित जवाहल लाल नहरू और महत्मा गाधी ने मिलकर भारत के विभाजन का फैसला लिया था जिनका वीर सावर कर कट्टर विरोध किये थे नहीं विभाजन चाहते थे चाहे थे हिंदू चेहरा भारत पाकिस्तान बने जब दुख पहुचा गहरा किस वीर सावर कर की बहदुरी के है अने को उनकी लिखी किताबों को कभी पढ़ कर तो देखो जिसने सदा ही हिंदू धर्म का मान बढ़ाया है डियस पालन जीवन परिचे इनका बताया है हम सबको तो हिंदू होने पे गर्ब होना चाहिए यदि करनी है रक्षा धर्म की अब भी जाग जाईए फोजी सुदे सपने शब्दों से तुम्हें जगाते हैं पावन गाथा गाते हैं अंगरे जोसे लड़कर आजाती दिलवाते हैं हम कथा सुनाते हैं ऐसे तिमीर साबर कर लड़ अंगरे जोसे डटकर